बगैर फार्मासेस संचालित हो रहे एक मेडिकल स्टोर पर कारवाई करते हुए दवा खरी देवं विक्री पर रोक लगा दी गई है और श्थी निरीक शक ने एक दवा का सैंपल भी लिया है कमियों को सुधारने के निर्देश दिये गए है ये है मामला बता देग की निशनल हाईवेट उपर गोकुल रेस्टोरेंट के समीप संचालित एक मेडिकल स्टोर की शिकायत औश्थी निरीक शक एके आनन को मिली बताया गया कि यह मेडिकल बगैर फार्मासेस्ट के काफी समय से चल रहा है इसका संजान लेते हुए डियाई ने नयती रांस्टिटल के बाहर संचालित मेडिकल स्टोर का निरीक शन किया फार्मासेस्ट के बारे में जानकारी की तो कोई बतन नी पाया जानकारी में आया कि करीब एक महा से फार्मासिस्ट उपलब्ध नहीं है दवाओं की खरीद एवं विक्री को रूपवा दिया अन्य छोटी मोटी कमियों को सुधारने के निर्देश दिये हैं दवाओं के क्रए विक्रए के रिकार्ड मांगे खाद्य सुरक्षा एवं उष्थी प्रशासन विभाग के उष्थी निरीक्षके के आनंद ने जानकारी देते हुए बताया की शिकायत मिली थी कि हाई वे पर एक मेडिकल अवैध चल रहा है जब हमने नयती फार्मा प्राली के मेडिकल स्टोर को चेक किया गया फार्मासिस्ट मौके पर नहीं मिला एक महा से फार्मासिस्ट नहीं है बताया गया नियम के ठत यहां दवाओं क्रय विक्रय पर रोक लगा दी गई है अन्य रिकार्ड मांगे गए है